Hello everyone, myself Pankaj, welcome to BEING FISHCO। इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे HANDBOOK OF FISHERIES AND AQUACULTURE के चैप्टर थर्ड PELAGIC FISHERIES के ऊपर। ठीक है, सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैंने इसमें इंक्लूड किए हैं। कोशिश यही रहेगी कि इस चैप्टर से रिलेटेड आपके सारे कॉन्सेप्ट क्लियर कर सकें और JRF रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन बन सके वो सारे हम लोग कवर कर सकें। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं फिर PELAGIC FISHERIES के साथ। PELAGIC FISHERIES Indian marine fisheries का मेन कॉन्स्टिट्यूएंट है। क्यों मेन कॉन्स्टिट्यूएंट है? क्योंकि इंडियन मरीन fisheries का सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन PELAGIC FISHERIES के थ्रू आता है। PELAGIC FISHERIES इंक्लूड करता है पेलाजिक फिशेस को। Pelagic fishes are those fishes that are found on surface और सब सरफेस वाटर। ऐसी फिशेस जो सरफेस या फिर सब सरफेस वाटर में पाई जाएँ उनको हम लोग PELAGIC FISHES बोलते हैं। देखिए, PELAGIC FISHES के ऊपर ध्यान देने की क्यों ज़रूरत पड़ी? क्योंकि देखिए, सबसे पहले हमारे पास ओवर कैपेसिटी थी ओशनिक रिसोर्सेज में और इनलैंड में डिक्लाइन हो रहा था रिसोर्सेज का। क्यों डिक्लाइन हो रहा था? क्योंकि एक्वाकल्चर या कल्चर बेस्ड fisheries पे तो हम लोग अभी फोकस करना स्टार्ट किए हैं। पहले के समय में ऐसा नहीं था। पहले हम लोग कैप्चर fisheries पे ज़्यादा फोकस करते थे, वो भी इनलैंड सेक्टर में। तो हम लोग इनलैंड के रिसोर्सेज को यूटिलाइज कर चुके थे या कर बहुत ज़्यादा ओवर एक्सप्लॉइट कर रहे थे, और जो ओशनिक रिसोर्सेज थे वो हमारी ऐसे के वैसी पड़ी हुई थी। तो और लोगों का डिमांड भी बढ़ रहा था fisheries का, तो डिमांड बढ़ने की वजह से लोगों का ध्यान आया कि अब हम लोग ओशनिक रिसोर्सेज को एक्सप्लॉइट करना चाहिए, ना कि इनलैंड को, और इनलैंड में हमने कल्चर fisheries पे फोकस करना चाहिए। ठीक है, तो आज का जो आप प्रेजेंट सिनेरियो देख रहे हैं fisheries का, वो एक्चुअली ये चीज़ें बनी हैं, इन चीज़ों को बनाया गया, और कोई चीज़ तभी बनती है जब उसके पीछे एक बड़ी प्लानिंग होती है। तो प्लानिंग किसकी थी? प्लानिंग हमारी गवर्नमेंट की थी। गवर्नमेंट ने फाइव ईयर प्लान के थ्रू ये प्लान किया कि हमें ट्रेडिशनल fisheries से अब इंडस्ट्रियल fisheries पे फोकस करना है। More specifically food based fisheries से हमें इंडस्ट्री बेस्ड fisheries पे फोकस करना है। इसके थ्रू इन्होंने ओशनिक रिसोर्सेज के ऊपर फोकस किया और ओशनिक रिसोर्सेज में बात आई पेलाजिक रिसोर्सेज के ऊपर। तो pelagic fin fishes, those fishes that are that lives on surface और सब सरफेस वाटर। कुछ और बातें जान लेते हैं। इंट्रोडक्शन ऑफ पर्सिन हुआ 1970 में, इंट्रोडक्शन ऑफ रिंग सीन 1980 में। ये क्वेश्चन बन सकते हैं JRF के लिए। 1970 में पर्सिन, 1980 में ring seine, plus motorisation and mechanisation भी आपका 1980 से 1990s में हुआ था। अब बात करते हैं कि कौन से रीजन में सबसे ज़्यादा एक्सप्लॉयटेशन होता है पेलाजिक रिसोर्सेज का। तो डेप्थ होता है 0 से 50 मीटर या more specifically 0 to 100 metre depth के रीजन में ये पाई जाती हैं। क्राफ्ट्स कौन कौन से यूज़ होते हैं? Canoes, Pablo type boats and catamarans, gears, gillnet, purse seine, ठीक है, रिंग सीन, ये सब गियर्स यूज होते हैं। जो फैमिलीज आती हैं पेलाजिक्स के अंदर में वो होती हैं Clupeidae, Scombridae, Trichiuridae, Carangidae, Harpadontidae, Stromatidae, Coryphaenidae, Rachycentridae, Mugilidae, Sphyrnidae, Exocoetidae, Bregmacerotidae. ये सारी फैमिलीज पेलाजिक स्पीशीज़ के, पेलाजिक के रिसोर्सेज के अंदर आ जाती हैं। गियर्स की बात कर ले तो shore seine, boat seine, gillnet, drift gillnet, hooks and lines, pole and line और डोल नेट, ये सारे गियर्स यूज होते हैं, जिसमें से कि शोर सीन और रामपानी को रिप्लेस किया है पर्स सीन और रिंग सीन ने।
1998 और 2008 के डेटा की बात करें तो 2.62 मिलियन टन्स टोटल प्रोडक्शन था, मरीन प्रोडक्शन था टोटल इंडिया का, जिसमें कि 1.92 मिलियन प्रोडक्शन, 92 मिलियन टन्स प्रोडक्शन जो है वो आपका पेलाजिक रिसोर्सेज का था। 46 टू 56% प्रोडक्शन जो है वो पेलाजिक रिसोर्सेज के थ्रू आ गया था, जिसमें कि 70% प्रोडक्शन आपको 50 मीटर डेप्थ तक मिल गया था, क्योंकि इनका रेंज 0 से 100 मीटर डेप्थ तक है, लेकिन 70% जो प्रोडक्शन है वो 50 मीटर डेप्थ तक मिल गया था। अब due to exploitation in 50 metre depth तक में एक्सप्लॉयटेशन देखने को मिल रहा है, इस वजह से रेगुलेटरी मेजर्स लगाए गए। रेगुलेटरी मेजर्स लगाए गए इसलिए ताकि मैक्सिमम सस्टेनेबल यील्ड बनाया जा सके, इसलिए रिक्रूटमेंट ओवर फिशिंग को रोका जा सके, इसलिए लगाया गया, ठीक है। पेलाजिक फिशरी रिसोर्सेज की बात करें तो ये इंक्लूड करते हैं fishes that are highly migratory and show shoaling behaviour. For example clupeids, they include 250 species of pelagics, ठीक है, पेलाजिक रिसोर्सेज में 250 स्पीशीज आती हैं। अर्लियर इन 2008 की बात करें तो केरला पेलाजिक प्रोडक्शन में लीड कर रहा था with 29% of catch. Basically south west region dominate करता है पेलाजिक रिसोर्सेज के प्रोडक्शन में या लैंडिंग में, फिर आता है साउथ ईस्ट रीजन, फिर नॉर्थ वेस्ट रीजन, फिर नॉर्थ ईस्ट रीजन, ठीक है। मैकेनाइज सेक्टर का कंट्रीब्यूशन है 54%, मोटराइज का 39% एंड नॉन मोटराइज का 7% कंट्रीब्यूशन है। सस्टेनेबल इंक्रीज देखा गया एनकवीज का, BOMBAY DUCK का और टूनास का 1992 के बाद, और 1993 और 1994 में रिबन फिशेज एंड मैकरल्स का सस्टेनेबल इंक्रीज था। 1960 और 1970s के समय पेलाजिक रिसोर्सेज का उतना ज़्यादा कोई डिमांड नहीं था या फिर लैंडिंग नहीं हो रही थी, सब कुछ सूखा पड़ा हुआ था। लेकिन सेवेंटीज़, एटीज़ और नाइन्टीज़ में जो रिवॉल्यूशन आए, क्या रिवॉल्यूशन आए? सेवेंटीज़ में आया पर्सिन, एटीज़ में आया रिंग सीन और नाइन्टीज़ में आ गया आपका मोटराइजेशन और मैकेनाइजेशन। इन तीन रिवॉल्यूशंस की वजह से पेलाजिक रिसोर्सेज की लैंडिंग बढ़ना शुरू हो गई। ये एक रिवॉल्यूशनरी पीरियड है सेवेंटी, एटीज़ और नाइन्टी पेलाजिक रिसोर्सेज के हिसाब से अगर देखा जाए तो। अब बात करते हैं 250 स्पीशीज़ हैं पेलाजिक्स की, जिसमें कि 60 स्पीशीज़ आपकी इन सेवन ग्रुप्स से आ जाती है। तो कौन से सेवन ग्रुप्स हैं? तो वो ग्रुप्स है oil sardine, lesser sardine, anchovies, Bombay duck, ribbon fishes, carangids and Indian mackerel, जो कि कंट्रीब्यूट करती है 82.6% टोटल लैंडिंग का। फिर आती हैं wolf herring, shads, barracudas, uniform, unicorn cod, mullets, sheer fishes and tunas, जो कि कंट्रीब्यूट करती है 17.6% टोटल लैंडिंग का। सिंगल स्पीशीज़ fisheries की बात करें तो oil sardine, Indian mackerel and Bombay duck, these are single species fisheries में ये कंट्रीब्यूट करते हैं। अब हम लोग एक एक स्पीशीज़ के बारे में जानेंगे डिटेल में, ठीक है। तो इंडियन ऑयल सार्डिन के साथ स्टार्ट करते हैं। Scientific name Sardinella longiceps, Indian oil sardine. These are small pelagic fishes जो पाई जाती हैं 3 टू 20 किलोमीटर रेंज में पाई जाती हैं ये कोस्टल रीजन से, खास करके मालाबार अपवेलिंग जोन में पाई जाती है। अपवेलिंग एक फेनोमेनन है जिसमें कि बॉटम जो कि न्यूट्रिएंट रिच इन्वायरमेंट जहाँ पे होता है वो रिप्लेस करता है अपर सरफेस को जहाँ पे न्यूट्रिएंट डिप्लीशन है, ठीक है। तो अपवेलिंग से रिप्लेस होता है, ये बेसिकली एक विंड एक्शन का फेनोमेनन है, विंड मोशन से रिप्लेस हो रहा होता है न्यूट्रिएंट, बॉटम में न्यूट्रिएंट ज़्यादा है वो रिप्लेस करता है अपर सरफेस को जहाँ पे न्यूट्रिएंट डिप्लीट है। अब बात करते हैं इंडियन ऑयल सार्डिन के प्रोडक्शन का सक्सेस डिपेंड करता है रेनफॉल के ऊपर, फूड के ऊपर, माइग्रेटरी पैटर्न के ऊपर, एक्स के ऊपर, अपवेलिंग जोन के ऊपर और गियर एफिशिएंसी के ऊपर। तो ये सारे फैक्टर्स हैं जिनके ऊपर इंडियन ऑयल सार्डिन का प्रोडक्शन डिपेंड करता है। प्री सेवेंटी मतलब सेवेंटीज़ के पहले की बात करें, नाइनटीन सेवेंटी के पहले की बात करें तो हम लोग कौन कौन से गियर यूज़ कर रहे थे? तो बोट सीन, सॉरी हाँ, boat seine, beach seine, cast net and small meshed gill net, इन सब का यूज़ करते थे हम लोग। लेकिन सेवेंटीज़, नाइनटीन सेवेंटी में क्या हुआ कि पर्स सीन का इंट्रोडक्शन हुआ तो हम लोग पर्स सीन यूज़ किए, और नाइनटीन एटी में रिंग सीन का इंट्रोडक्शन हुआ, फिर हम लोग रिंग सीन यूज़ किए। तो सेवेंटीज़ और एटीज़ में जो प्रोडक्शन आया इंडियन ऑयल सार्डिन का वो बहुत ही ज़्यादा था एज़ कंपेयर टू सेवेंटीज़ के पहले के ज़माने का, क्योंकि उस वक्त जो गियर यूज़ कर रहे थे वो उतने ज़्यादा एफिशिएंट नहीं थे, लेकिन purse seine and ring seine are more efficient gear as compare to earlier used gears. ठीक है, बोट सीन्स की बात करें तो कौन से बोट सीन्स में उनका नाम क्या थे कॉमन नेम में? तो कारा वाला और पेड़ा वाला ये बोट सीन्स थे। गिल नेट की बात करें तो चला वाला ही, बैग नेट, एड़ा वाला ही। ठीक है, तमिलनाडु की बात करें तो वहाँ पे हम लोग पेयर ट्रॉल यूज़ कर रहे थे पैम्पन रामेश्वर रीजन में, और रिंग सीन की बात करें तो वो पार्क बे रीजन में यूज़ कर रहे थे। ठीक है, ओके, ऑयल सार्डिन की फीडिंग हैबिट की बात करें तो ये प्लैंक्टिवोर होते हैं, फीड करते हैं डायटम्स, डायनोफ्लैजिलेट्स और कोपीपोड्स पे। अगर किसी ओशनिक इन्वायरमेंट में अगर फ्रेजिलेरिया ओशनिका जो कि एक डायटम है उसका अगर आपको कहीं पे डोमिनेंस या अबंडेंस देखने को मिले तो समझ जाइए कि वहाँ पे ऑयल सार्डिन का भी अबंडेंस होगा। ठीक है, oil sardine Fragilaria oceanica, oceanica पे फीड करती है। फेवरेबल जो टेम्परेचर है ऑयल सार्डिन के लिए वो है 27 टू 28 degree Celsius and salinity 22.8 से 33.5 पीपीटी। 1940 की बात करें तो उस वक्त भी ऑयल सार्डिन के फिशरी में बहुत डिक्लाइन देखने को मिला था, तो ब्रिटिश ने रेस्ट्रिक्शन लेजिस्लेशन लगाया था 1943 में ब्रिटिश रूल में to prevent capture for juvenile and spawners. Marine fishing regulation act के तहत 1980 में भी ये रूल बनाया गया है कि मैकेनाइज्ड एंड पर्स सीन पे बैन लगाया जाएगा ड्यूरिंग मानसून सीजन पे, और मैश साइज रेगुलेशन किया गया है 18 मिलीमीटर का। मैश साइज रेगुलेशन है कि मैश साइज के जो कॉर्डेंट है वो 18 मिलीमीटर के रहेंगे, और जून से सितंबर में फिशिंग रेस्ट्रिक्शन रहेगा, रेस्ट्रिक्ट रहेगी फिशिंग जून से सितंबर मंथ में फॉर इंडियन ऑयल सार्डिन। अब हम लोग बात करेंगे लेसर सार्डिन की। तो जैसे कि Indian oil sardine south west region में डोमिनेंट था, उसी तरह से लेसर सार्डिन ईस्टर्न रीजन में आपको डोमिनेंट मिलेगा। ठीक है, तो other than oil sardine other sardines are known as lesser sardines, जिसमें 15 स्पीशीज आती है इंडो पैसिफिक रीजन की, 12 स्पीशीज आती है इंडियन वाटर्स की। तो इसमें आती हैं Sardinella albella, Sardinella gibbosa, Sardinella fimbriata, Sardinella sirm, Sardinella dayi, Sardinella sinensis, Sardinella melanum, Sardinella clupeoides and clupeoides and genesii, ये सब भी स्पीशीज आ जाती हैं। 3 to 5% of total production आता है इनका। ईस्ट कोस्ट में इनका डोमिनेंस होता है 65%, तमिलनाडु कोस्ट में इनका अबंडेंस देखा गया है। साउथ ईस्ट कोस्ट में पाए जाते हैं। कौन सा गियर यूज़ करते हैं? तो gill net and purse seine and ring seine, craft, canoes, plank build crafts, जिनके नाम है कॉमन नेम में रानी बेल, मुट्टू बेल एंड कोटी बेल, ये क्राफ्ट्स यूज़ होते हैं। और रिंग सीन की जो मैश साइज रेगुलेशन है वो है थर्टी मीटर और पर सीन सिक्स नहीं, रिंग सीन आपका थर्टी मीटर डेप्थ तक में यूज़ करते हैं और purse seine sixty metre depth region पे यूज़ कर रहे होते हैं हम लोग। मैच्योरिटी बिफोर वन ईयर देखा गया लेसर सार्डिन केस में। इनकी फीडिंग हैबिट प्लैंकटॉन फीडर सही है, फीड कर सार्डिनेला गिबोसा फीड करता है कॉपीपॉड्स पे, माइसिस लार्वल स्टेज पे, लूसीफर पे और फिश एग्स एंड एसिटिस पे, ठीक है। चीप प्रोटीन सोर्स है ये, लेसर सार्डिन्स को बेसिकली चीप प्रोटीन सोर्स माना गया है और ये सॉल्टेड एंड सनड्राइड प्रोडक्ट के रूप में ये एक स्टेट से दूसरे स्टेट में भेजे जाते हैं। तो इनका सबसे ज़्यादा अबंडेंस साउथ ईस्ट रीजन में देखा जाता है, फिर साउथ वेस्ट रीजन में, फिर नॉर्थ ईस्ट रीजन में, उसके बाद अंडमान नीजर, अंडमान रीजन और उसके बाद नॉर्थ वेस्ट रीजन में। तो ये इनका पूरा सिनेरियो है, आप यहाँ से देख सकते हैं, ये सब इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। अब हम लोग बात करेंगे एनकवीज़ की। तो एनकवीज़ में फाइव जेनरा आते हैं। कौन कौन से फाइव जेनरा? तो Stolephorus, Coilia, Setipinna, Thrysa and Thrissina, ये फाइव जेनरा आती हैं एंकवीज़ में। इनका डोमिनेंस देखा गया है आंध्र प्रदेश, फिर तमिलनाडु, केरला, कर्नाटका और महाराष्ट्र कोस्ट में। Ten percent of total pelagic fish landing anchovies का होता है। अब हम लोग वाइट बेट्स की बात करेंगे। वाइट बेट्स मतलब कि स्टोलफोरस या एंकवी का ही पार्ट है। फोर्टी थ्री परसेंट ऑफ एंकवीज का जो प्रोडक्शन होता है वो वाइट बेट्स उसके बिलोंग करते हैं, मतलब कि पेलेजिक का टेन परसेंट एंकवीज है और एंकवीज के फोर्टी थ्री परसेंट जो प्रोडक्शन है वो वाइट बेट्स का होता है, स्टोलफोरस जो जीनस है। Grenadier anchovy, Coilia ducimaria and Thrysa species, ये ग्रेनेडियर एंकवी मतलब कि कोयलिया डुसिमेरिया का ट्वेंटी सेवन परसेंट प्रोडक्शन आता है और सेटिपिना का मतलब इनका थ्री परसेंट प्रोडक्शन आता है। वाइट बेट्स का डोमिनेंट देखा जाए तो साउथ वेस्ट रीजन में ये ज़्यादा डोमिनेंट होते हैं as compare to south east region. Eighty percent dominance देखा गया है साउथ वेस्ट रीजन में और सिक्सटी परसेंट प्रोडक्शन है साउथ ईस्ट रीजन में। और जबकि ग्रेनेडियर, ग्रेनेडियर एंकवी जिसकी साइंटिफिक नेम कोलिया ड्यूसिमेरिया, ये नॉर्थ वेस्ट रीजन और नॉर्थ ईस्ट रीजन में पाए जाते हैं। तो ग्रेने-, grenadier anchovy north west and north east region में पाए जाते हैं और white bait south west and south east region में पाए जाते हैं। वाइट बेट का हम लोग अलग से बात करें अगर तो white bait include genus Stolephorus and Encrasicholina, ये दो percent of total pelagic landing contribute कर रहे हैं। टोटल लैंडिंग का मतलब टोटल मरीन प्रोडक्शन का दो परसेंट कंट्रीब्यूट करते हैं। और पेलेजिक लैंडिंग की बात करें तो ये फोर्टी थ्री परसेंट ऑफ एंकवीज के लैंडिंग का कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, ठीक है। और टोटल एंकवीज जो है वो ten percent pelagic landing contribute कर रहा है, ठीक है। White bait two percent of total marine production का कंट्रीब्यूशन देते हैं ये। Species such as Encrasicholina davisi and Encrasicolina heterolobus, Stolephorus buchneri, Stolephorus andhrensis, Stolephorus bagensis, Stolephorus indicus and Stolephorus commersoni. Stolephorus indicus और कमर्सोनी एक इंपॉर्टेंट इनकी ग्रुप, इनकी स्पीशीज़ है, यही इंपॉर्टेंट सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन इन्हीं का होता है, इंडिकस और कमर्सोनी का। कौन कौन सा हम लोग गियर यूज़ करते हैं? Boat seine, shore seine, bag net, gill net.
क्राफ्ट के रूप में हम लोग कैटामैरन्स का यूज़ करते हैं। बोट सीन का जो मैश साइज रेगुलेशन है वो 10 मिलीमीटर है। शोर सीन का 10 टू 20 मिलीमीटर। गिलनेट का साउथ वेस्ट रीजन में सबसे ज़्यादा डोमिनेंस है, गिलनेट का यूज़ करते हैं हम लोग वाइट बेट को पकड़ने के लिए, तो वहाँ पे उसको हम लोग कॉमन नेम में नेथोली वाला, नेथोली वाला से नाम, नाम से जानते हैं। 15 मिलीमीटर का मैश साइज रेगुलेशन करते हैं। पर सीन का हम लोग 14 मिलीमीटर का मैश साइज रेगुलेशन देते हैं। मैकेनाइज्ड बोट का इंट्रोडक्शन हुआ था 1970 में और रिंग सीन का plank built and dugout canoe के साथ 1980 में हम लोग इसका यूज़ करते हैं और मैश साइज रेगुलेशन देते हैं 8 मिलीमीटर का। ये सब पॉइंट्स मैंने दे दिया, आप यहाँ से देख सकते हैं, हाईलाइटेड पॉइंट्स हैं ये सब। रिंग सीन का मैश साइज रेगुलेशन 8 मिलीमीटर है, पर सीन का 14 मिलीमीटर है। मैकेनाइज्ड बोट 1970 में इंट्रोडक्शन हुआ था पर सीन का, रिंग सीन का 1980 में, प्लैंक बिल्ट और डगआउट कैनो के साथ हम लोग रिंग, रिंग सीन का यूज़ करते हैं। और किस डेप्थ पे पाए जाते हैं ये, तो मेनली 15 टू 50 मीटर डेप्थ रीजन पे पाए जाते हैं। फिशिंग सीजन इनका देखा गया है, कर्नाटका में अक्टूबर टू मार्च है, केरला में जुलाई टू दिसंबर, दिसंबर है। जब जीरो ईयर क्लास की fishery सबसे ज़्यादा होती है इनके, ये मल्टीपल स्पॉनर है, फीड करते हैं जू प्लैंकटॉन्स के ऊपर, ठीक है। हम लोग बात करते हैं इनका वेस्टर्न रीजन में 69% डिपोजिशन देखा गया है, 29% ईस्टर्न रीजन में और 2% अंडमान रीजन में। चूड़ावाला operated by ring seine unit, Chudawala operated by ring seine unit, ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट इसमें मिला था, मैंने यहाँ पे डायरेक्टली उसको कॉपी कर लिया है। अब बात करेंगे हम लोग गोल्डन एंकवी का, तो हम लोग बात कर लिए हैं वाइट बेट का। वाइट बेट का डोमिनेंस वेस्टर्न कोस्ट में रहता है, साउथ वेस्ट और साउथ ईस्ट रीजन पे, जैसा कि आप यहाँ देख लिए कि वेस्टर्न रीजन में 69% है, ईस्टर्न रीजन में 29% है। ये साउथ वाले रीजन की बात कर रहा है। अब जो आपका गोल्डन एंकवी है, आप यहाँ भी देख सकते हैं गोल्डन एंकवी, ठीक है। ग्रे-, ग्रेनेडियर एंकवी का north west and north east region में इसका डोमिनेंस था। हम लोग गोल्डन एंकवी की बात करें, गोल्डन एंकवी या ग्रेनेडियर एंकवी कोलिया ड्यूसिमेरिया महाराष्ट्र और गुजरात रीजन में पाए जाएंगे, मतलब कि नॉर्थ वेस्ट रीजन में ये इनका अबंडेंस रहता है गोल्डन एंकवी या फिर ग्रेनेडियर एंकवी का, ठीक है। और वेस्ट बंगाल और उड़ीसा कोस्ट में भी देखा गया है, तो इसलिए नॉर्थ ईस्ट कोस्ट में भी इनका कुछ कुछ अबंडेंस पाया जाएगा, ठीक है। तो हम लोग बात करेंगे कोलिया रैंकेट रैनकार्टी। कोलिया रैनकार्टी वो स्पीशीज़ है जो ईस्टर्न रीजन में पाया जा रहा है और वेस्टर्न रीजन में नॉर्थ वेस्ट रीजन में जो पाया जा रहा है वो है गोल्डन एंकवी या ग्रेनेडियर एंकवी कोलिया ड्यूसिमेरिया, ठीक है। 1980 में, 1980 के पहले हम लोग इसका फिशिंग डोल नेट से किया करते थे। डोल नेट वो सोल गियर था जिसका यूज़ करके हम लोग गोल्डन एंकवी की फिशिंग करते थे 1980 के पहले। लेकिन 1980 में, 1970 में पर्सिन आ गया और 1980 में रिंग सीन आ गया, तो उसके बाद से हम लोग पर्सिन और रिंग सीन यूज़ करने लगे, ठीक है। ट्रॉल एंड डोल नेट से टोटल 38% एंड 68% रिस्पेक्टिवली लैंडिंग आ रही है। ट्रॉल से 70% हुआ, ठीक है। Bombay Duck को पकड़, देखिए नॉर्थ वेस्ट रीजन में आपका Bombay Duck भी अबंडेंट है, महाराष्ट्र कोस्ट और गुजरात कोस्ट में, ठीक है। तो Bombay Duck के साथ साथ कोलिया ड्यूसिमेरिया का भी, अब इन दोनों का एक इन्वर्स रिलेशन चल रहा था कि अगर Bombay Duck का फिशिंग ज़्यादा होगा तो कोलिया ड्यूसिमेरिया की फिशिंग में घट थोड़ा कमी होगी, और अगर Bombay Duck और कोलिया ड्यूसिमेरिया दोनों की फिशिंग में कमी हो रही है तो यानी कि वहाँ पे नॉन पिनिड प्रॉन का अबंडेंस ज़्यादा हो रहा है, यानी नॉन पिनिड प्रॉन की लैंडिंग ज़्यादा हो रही है। अगर नॉन पिनिड प्रॉन की लैंडिंग ज़्यादा होगी तो Bombay Duck और कोलिया ड्यूसिमेरिया यानी कि ग्रेनेडियर एंकवी या गोल्डन एंकवी की लैंडिंग कम हो जाएगी, ठीक है।
अब बात करेंगे हम लोग इंडियन मैकरल का। तो इंडियन मैकरल का scientific name Rastrelliger kanagurta. Indo Pacific region में ये बहुत ही अबंडेंट है। साउथ वेस्ट रीजन में ज़्यादा पाए जाते हैं as compare to south east region, ठीक है। रोस्टेलाइजर ब्रैकीसोमा ये अंडमान वाटर्स में पाए जाते हैं और रोस्टेलाइजर फॉगनी भी अंडमान वाटर रीजन में पाया जाता है। 90% ऑफ वर्ल्ड कैच की बात करें तो ये इंडिया से जाता है इसका। अगर ओवरऑल पूरे वर्ल्ड में मैकरल के कैच की बात करें तो 90% सिर्फ इंडिया से ही जाता है मैकरल का कैच, ठीक है, जिसमें कि 77% वेस्टर्न रीजन से जाता है और 23% ईस्टर्न रीजन से जाता है इंडिया के, ठीक है। कौन कौन सा क्राफ्ट यूज़ करते हैं तो catamarans, plank built boats, dugout canoes, purse seine and trawlers का यूज़ करते हैं। गियर यूज़ किया करते हैं शोर सीन, पर्सीन एंड ट्रॉल्स का। 62% कैच रिंग सीन और पर्सीन के थ्रू आ जाता है। इनकी फीडिंग हैबिट ये जू प्लैंकटॉन्स हैं, जू प्लैंकटॉन पे फीड करते हैं, ठीक है। जुवेनाइल जितने भी होते हैं उनके ऊपर फीड कर, जुवेनाइल फिश के ऊपर फीड करते हैं। फाइटोप्लैंक्टन्स के ऊपर फीड करते हैं। जो एडल्ट स्टेज होता है मैकरल का वो फाइटोप्लैंक्टन के ऊपर फीड करता है और जो जुवेनाइल स्टेज होता है मैकरल का वो जू प्लैंकटन के ऊपर फीड करता है। डायटम, डायनोफ्लैजिलेट, कोपीपोड, क्लेडोसेरन्स इनकी प्रीफर्ड फीडिंग हैबिट में बिलोंग करते हैं ये। फिर इनका जो साइज़ है वो 184 से 225 मिलीमीटर तक जाता है। U N D P F A O का पेलाजिक फिशरी प्रोजेक्ट जो कि मार्च टू अगस्त में फिशिंग बैन को लाता है कि इस इस बीच हमें फिशिंग नहीं करना है क्योंकि इस वक्त ये मैकरल के स्पॉनिंग सीजन है। और मैश साइज रेगुलेशन रूल लाता है कि मैश साइज रेगुलेशन कम से कम मिनिमम 35 मिलीमीटर का मैश साइज होना चाहिए to prevent the catch of 150 millimetre size of juvenile mackerel. फिर हम लोग बात करेंगे टूनास का। Tunas mainly coastal, neritic and oceanic region में पाए जाते हैं। इनको पकड़ने के लिए हम लोग लॉन लॉन्ग लाइनर्स का यूज़ करते हैं। नाइनटीन नाइन्टीज़ तक लॉन्ग लाइनर का यूज़ किया जब तक कि मोटराइजेशन डेवलप नहीं हुआ। उसके बाद फिर मोटराइजेशन और मैकेनाइजेशन आ गया और मल्टी डे फिशिंग आ गई, तो इनका प्रोडक्शन बढ़ता गया। टूना का प्रोडक्शन बढ़ा, बढ़ा कब बढ़ा? जब मोटराइजेशन, मल्टी डे फिशिंग और मैकेनाइजेशन आया। 2% of total production, total world के प्रोडक्शन का 2% आपका टूना से आ जाता है। 8 स्पीशीज़ है इंडियन वाटर में, जिसमें कि 5 कोस्टल स्पीशीज़ हैं और 3 ओशनिक स्पीशीज़ हैं। तो 5 कोस्टल स्पीशीज़ में कौन कौन सी आ जाती हैं? तो little tuna, Euthynnus affinis, frigate tuna, Oxus thazard, bullet tuna, Oxus rochei, oriental bonito, Sarda orientalis, long tail tuna, Thunnus tonggol. ये आपकी 5 कोस्टल स्पीशीज़ है। 3 ओशनिक स्पीशीज़ में स्किप जैक टूना और येलोफिन टूना आ गई, ठीक है, ये ओशनिक स्पीशीज़ है, ठीक है। एफ आर पी कैनोज का यूज़ करते हैं हम लोग लॉन्ग टेल टूना को पकड़ने के लिए, जो कि नॉर्थ वेस्टर्न रीजन में अबंडेंट है। Long tail tuna and Thunnus tonggol जो कि नॉर्थ वेस्ट रीजन में पाया जाता है, उसको पकड़ने के लिए हम लोग एफ आर पी कैनोज का यूज़ करते हैं। 224 लॉन्ग लाइनर्स को अलाउ किया गया है टूना की फिशिंग के लिए। फिर हम लोग ड्रिफ्ट गिल नेट का यूज़ करते हैं, पर्सिन का यूज़ करते हैं, साउथ वेस्ट रीजन में पर्सिन का यूज़ करते हैं हम लोग टूना को पकड़ने के लिए। पोल एंड लाइन और ट्रॉल का यूज़ करते हैं हम लोग लक्षद्वीप रीजन में। यूथिनस एफिनिस का फिशिंग यूथिनस अफिनिस का जो साइज़ होता है वो ten to seventy eight centimetre है। ऑक्सिस थेजार्ड का sixteen to fifty two centimetre है। ऑक्सिस रॉची का fifteen to thirty four centimetre है। थुनस टोंगोल का थर्टी टू हंड्रेड सेंटीमीटर है। जो एवरेज साइज़ होता है उनका ये fifty to fifteen to seventy centimetre, इसी बीच वो फिशिंग कर ली जाती है इनकी। इनकी फीडिंग हैबिट कार्निवोरस है, क्रस्टेशियन लार्वा पे फीड करते हैं, सिफेलोपॉड्स पे फीड करते हैं, वाइट बेट्स पे फीड करते हैं। Spawning season April to May है एंड अक्टूबर टू नवंबर है। 58% इनके जो ये टूना होते हैं वो आइस्ड करके फ्रेश कंजम्पशन किया जाता है। 10% फिर होता है, फिर 25% जो इनका होता है वो फ्रोजन स्टेज में चिल्ड करके एक्सपोर्ट किया जाता है। 4% कैनिंग में यूज़ करते हैं और 3% सॉल्ट ड्राइड करते हैं। 1983 तक ये अंडर एक्सप्लॉयटेड स्पीशीज़ थी। FSI fishery survey of India फिर इसको अपने अंडर में लिया इस टूना प्रोजेक्ट को। उसके बाद इंडियन ओशन टूना कमीशन बना, जिसकी वजह से फिर टूना की लैंडिंग में इंक्रीज आया। कैसे आया? तो वो आपका जो गियर थे उसमें मॉडिफिकेशन किया गया, मैश साइज रेगुलेशन किया गया, इन सबसे टूना फिशिंग में डेवलपमेंट आया। येलो फिन टूना लगभग सारे रीजन में पाए जाते हैं। Big eye tuna equatorial region में पाया जाता है। Skipjack tuna north western region में पाया जाता है। ठीक है, बात करते हैं सीयर फिशेस की। सीयर फिशेस 1.85% ऑफ टोटल जो भी मरीन प्रोडक्शन आ रहा है उसका 1.85% सीयर फिशेस से आता है। इनकम फॉर, अब देखिए ये शेयर फिशेस जो है ये बेसिकली जो नॉर्मल फिशरमैन होता है उनके इनकम के लिए, इनकम का सोर्स है ये। Income for gillnet, hook and line fisherman, artisanal technique use करते हैं हम लोग शेयर फिश पकड़ने के लिए। शेयर फिशेस की 4 स्पीशीज़ हैं, कौन कौन सी? तो पहला है king seer Scomberomorus commerson, spotted seer Scomberomorus guttatus, streaked seer Scomberomorus lineolatus, wahoo Acanthobium solandri. ये 4 स्पीशीज़ है सीयर फिशेस की, जिसमें कि किंग सीयर और स्पॉटेड सीयर ये डोमिनेंट स्पीशीज़ हैं। 60% प्रोडक्शन किंग सीयर का है, स्पॉटेड सीयर का 39% प्रोडक्शन है। ये main king seer south west region में पाए जाते हैं, spotted seer north east and north west region में पाए जाते हैं। इनको पकड़ने के लिए हम लोग गियर कौन सा यूज़ करते हैं? तो गिल नेट का यूज़ करते हैं एंड ट्रॉल, ट्रॉल्स का यूज़ करते हैं। 120 टू 170 मिलीमीटर ये मैश साइज रेगुलेशन का रूल है, ये गिल नेट का होना चाहिए किंग सीयर को पकड़ने के लिए। और इस, इस मैश साइज रेगुलेशन से हम लोग 65% कैच कर लेते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं स्पॉनिंग सीजन सीयर फिशेस का जनवरी टू सितंबर है। स्कॉम, स्कॉम्ब्रोमोरस कमर्शन ये माइग्रेटरी स्पीशीज़ है। ठीक है, अब बात करेंगे हम लोग कैरेंगिड्स की, तो 6% ऑफ टोटल फिश प्रोडक्शन वो कैरेंगिड्स से आता है। इसमें 54 स्पीशीज़ हैं, इंडियन कोस्ट में पाई जाती हैं। कौन कौन सी स्पीशीज़ हैं? तो हॉर्स मैकरल की, round scats, sailor scats, queen fishes, trevallies, leather jackets and pompanos, ये सब ग्रुप्स आ जाते हैं इसमें। ये बेसिकली 80 मीटर डेप्थ के जोन तक पाए जाते हैं। इनको पकड़ने के लिए हम लोग ट्रॉल्स का यूज़ करते हैं, ड्रिफ्ट गिलनेट का यूज़ करते हैं, बॉटम सेट गिलनेट का यूज़ करते हैं, पर्सिन, शोरसिन, रिंगशिन का यूज़ करते हैं। कैटामेरन्स Plank built boat, trawlers, ये सब क्राफ्ट का यूज़ किया जाता है। और स्कैड का पॉपुलेशन देखें या प्रोडक्शन देखें तो ज़्यादा होता है landing as compare to horse mackerel से। स्कैड्स में आपके आ जाते हैं Decapterus russelii and Decapterus macrosoma, इन दो स्पीशीज़ का नाम मैंने दिया यहाँ पे। इनकी फीडिंग हैबिट कार्निवोरस है, ठीक है। मेगालेप्सिस कॉर्डिला, क्लूपिड एंड क्रस्टेशियन पे फीड करता है। साइज एट मैच्योरिटी 250 मिलीमीटर तक जाता है। रिबन फिशेस की बात करें तो रिबन फिशेस को हम लोग हेयर टेल और कटलेस भी बोलते हैं। 5.4% ऑफ टोटल लैंडिंग का 5.4% रिबन फिशेस से आता है और पेलाजिक लैंडिंग का 10.6% रिबन फिशेस का आता है। साइंटिफिक नेम ट्राइक्यूरस लेप्ट्यूरस, ये डोमिनेंट स्पीशीज़ है रिबन फिशेस की। 95% ऑफ टोटल लैंडिंग ट्राइक्यूरस लेप्ट्यूरस का होता है। Other species includes Trichiurus russelii, Leptura Lepturacanthus sabella, Lepturacanthus gangeticus. ये गुजरात, महाराष्ट्र, केरला, तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश कोस्ट पे पाए जाते हैं। ट्रॉल से 70% कैच आ जाता है, गिलनेट से 3% कैच आ जाता है, बैगनेट या डोलनेट से 7% कैच आ जाता है और पर्सिन से 2.2% कैच आता है इनका। ये बेसिकली कार्निवोरस इनकी फीडिंग हैबिट है, फीड्स ऑन फिशेस। ये सार्डिन को चेस करते हैं, जितने भी स्मॉल फिशेज होती है उनको चेस करके उनके ऊपर फीड करना पसंद करते हैं, ठीक है। 64% ऑफ द लैंडिंग जो इनकी होती है कैरेंगिट्स की, ये एक्सपोर्ट की जाती है चाइना को फ्रोजन फॉर्म में। नेक्स्ट बात करेंगे हम लोग BOMBAY DUCK के ऊपर। BOMBAY DUCK का साइंटिफिक नेम हार्पेडॉन नेहेरियस। इनका जो साइज़ होता है मेनली वो ये पाए जाते हैं depth 50 metre to 70 metre depth region पे पाए जाते हैं। नॉर्थ वेस्ट कोस्ट में अबंडेंट होता है, ये महाराष्ट्र और गुजरात कोस्ट में पाए जाते हैं। मेनली इसको हम लोग सौराष्ट्र कोस्ट बोलते हैं। सीजनल फिशिंग देखा गया है वेस्ट बंगाल के कोस्ट में भी इनका कुछ कुछ पाया गया है सीजनल फिशिंग वेस्ट बंगाल और उड़ीसा के कोस्ट में, ठीक है। साउथ वेस्टर्न और साउथ ईस्ट कोस्ट में ये एबसेंट होते हैं, ना के बराबर मिलेंगे आपको BOMBAY DUCK वहाँ पे, बस ये नॉर्थ वेस्ट कोस्ट में सबसे ज़्यादा अबंडेंट है। 5% ऑफ टोटल लैंडिंग जो मरीन फिशेस का है उसमें सबसे ज़्यादा ये 5% कंट्रीब्यूशन BOMBAY DUCK का है। इनकी दो स्पीशीज़ हैं, Harpodon nehereus and Harpodon squamosus. North western coast coast से 88% इनका लैंडिंग आ रहा है और नॉर्थ ईस्टर्न कोस्ट जो कि बंगाल और उड़ीसा वाला हो गया वहाँ से आपका 12% लैंडिंग आ रहा है। इनकी अगर हम लोग इनकी सबसे ज़्यादा प्रोडक्टिव सीजन की बात करें तो सितंबर टू जनवरी है, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं इनको पकड़ने के लिए कौन सा गियर यूज़ होता है, तो डोलनेट का यूज़ करते हैं। डोलनेट एक तरह का स्टेशनरी बैगनेट है जिसको जो कि सिंथेटिक फिलामेंट का बना होता है, और गिलनेट का भी पहले, डोलनेट से पहले हम लोग गिलनेट का यूज़ करते थे, ठीक है। इनके अंदर हाई वाटर कंटेंट होता है, इसलिए ये हाईली पेरिशेबल स्पीशीज़ है। लैमिनेटेड BOMBAY DUCK का यूज़ करते हैं हम लोग जब हम लोग इसको एक्सपोर्ट करना होता है, क्योंकि यूरोपियन यूनियन का एक रूल था कि BOMBAY DUCK का एक्सपोर्ट पे उन्होंने बैन लगा दिया था, BOMBAY DUCK के इंपोर्ट पे उन्होंने बैन लगाया था, क्योंकि BOMBAY DUCK पेरिशेबल थी और BOMBAY DUCK फ्रेश कंजम्पशन में ज़्यादा विश्वास रखते हैं यहाँ इंडिया के लोग, लेकिन जब तक तो वो एक्सपोर्ट करने में उसका यूरोपियन यूनियन ने रूल बनाया था कि यदि अगर लैमिनेटेड BOMBAY DUCK आएगा तो ही वो एक्सेप्ट करेंगे, अदरवाइज़ नहीं एक्सेप्ट करेंगे, तो इसलिए उन्होंने BOMBAY DUCK के इम्पोर्ट पर बैन लगा दिया था।
पॉम्फ्रे की बात करें, अब हम लोग पॉम्फ्रे की बात करते हैं तो ये बिलोंग करता है फैमिली स्ट्रोमाटिडी को। 150 मीटर डेप्थ पे पाए जाते हैं पॉम्फ्रे। इनमें थ्री स्पीशीज़ आती हैं, silver pomfret, Chinese pomfret and black pomfret. इनको पकड़ने के लिए जो गियर यूज़ होता है वो है drift gillnet, 140 to 150 millimetre mesh size regulation है। डोलनेट का भी यूज़ करते हैं हम लोग पॉम्फ्रे को पकड़ने के लिए। नाइनटीन नाइन्टीज़ तक डोलनेट और गिलनेट का यूज़ करते थे विथ मेश रेगुलेशन के साथ। हम लोग बात कर लें शैड्स की, तो शैड्स में आपके हिल्सा शैड आ जाते हैं, Tenualosa ilisha, north east coast में अबंडेंट है, मतलब बंगाल कोस्ट में अबंडेंट है ये। इनशोर एरियाज में पाए जाते हैं, रिवर्स में फॉर ब्रीडिंग के लिए आते हैं और एनाड्रोमस माइग्रेशन शो करते हैं ये। गिलनेट यूज़ होता है इनको पकड़ने के लिए। Size of the fish 260 से फोर, फोर एट्टी मिलीमीटर साइज़ के फिश को पकड़ने के लिए गिलनेट का यूज़ करते हैं हम लोग, ठीक है। सिल्वर पॉम्फ्रे का scientific name Pampus argenteus, Chinese pomfret का पैम्पस चाइनेसिस, ब्लैक पॉम्फ्रे का पैरास्ट्रोमाटियस नाइजर, ठीक है। अब हम लोग बाराकुडास की बात कर लेते हैं। बाराकुडास को हम लोग सी पाइक्स बोलते हैं, बिलोंग करते हैं फैमिली स्फेरनिडी को। ये फूड और स्पोर्ट फिशेज हैं, तो साइंटिफिक नेम जान लेते हैं, Sphyrna obtusata, Sphyrna barracuda, Sphyrna jel, Sphyrna forsteri. Hooks and lines, bottom set gillnet, drift gillnet, ये सब यूज़ करते हैं हम लोग इनको पकड़ने के लिए। ये these are top predators as well as voracious feeder और ये कार्निवोरस फीडिंग हैबिट होती है बाराकुडास की। फ्लाइंग फिशेस की बात करें तो flying fishes are limited to Coromandel coast, ठीक है, that is Tamil Nadu. Hirundichthys coromandelensis ये स्पीशीज़ पाई जाती है, ठीक है। इनको पकड़ने के लिए हम लोग स्कूप नेट का यूज़ करते हैं। बहुत फेमस क्वेश्चन ये, scoop nets are use to catch flying fishes, ठीक है। 0.1% ऑफ टोटल लैंडिंग का ये लैंडिंग फ्लाइंग फिशेस से होती है। अदर क्लूपिड्स की बात करें तो उसमें आ जाते हैं wolf herring, Chirocentrus dorab, 0.7% of total landing होती है इनकी। 45% इनका, अ, लैंडिंग देखा गया है नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में। मुलेट्स की बात करें तो Mugil cephalus, Liza parsia, Liza ted, Liza macrolepis and V seheli, V seheli, ये सब नॉर्थ वेस्टर्न कोस्ट में अबंडेंट है। यूनिकॉर्न कॉड की बात करें तो Bragmoceros macclellandi north western coast में अबंडेंट है। Common feature of pelagic fisheries की अगर हम लोग बात करें, ये बेसिकली अब हम लोग चैप्टर के कंक्लूजन पे आ रहे हैं, तो dominance of Indian oil sardine, mackerel और Bombay duck, बेसिकली ये सब सिंगल fisheries को प्रमोट करते हैं, इंडियन ऑयल सार्डिन, मैकरल और Bombay duck. Highly fluctuating nature of fisheries देखा गया है कि मतलब अलग-अलग कोस्ट में अलग-अलग fisheries का डोमिनेंस देखा गया है। Bombay duck का डोमिनेंस नॉर्थ वेस्टर्न कोस्ट में देखा गया, ठीक है। इंडियन ऑयल सार्डिन का डोमिनेंस साउथ वेस्टर्न कोस्ट में देखा गया। इसी तरह से अलग-अलग कोस्ट में अलग-अलग फिशेस का डोमिनेंस देखा गया है। और एरिया स्पेसिफिक डिस्ट्रीब्यूशन है हर एक फिशेस का, एक पर्टिकुलर एरिया में एक पर्टिकुलर फिश बिलोंग कर रही है, ठीक है। ये इवन एक पर्टिकुलर डेप्थ तक एक पर्टिकुलर फिश बिलोंग करती है। 200 फिशेज में से 3 मेन स्पीशीज़ जो हैं वो है oil sardine, Indian mackerel and Bombay duck. ये 3 मेन स्पीशीज़ है 200 स्पीशीज़ में से। 25% ऑफ टोटल मरीन लैंडिंग इन्हीं 3 स्पीशीज़ में से आ जाता है। अब यूनिकॉर्न कॉड की बात करें तो वो उसका कंजर्वेशन स्टेटस वल्नरेबल है। Bombay duck की बात करें तो नॉर्थ नॉर्दर्न लैटिट्यूड में ज़्यादा पाए जाते हैं जहाँ पे, और ये हाई टाइड रीजन में पाए जाते हैं फाइव मीटर जहाँ पे टाइडल ऑसिलेशन होता है, उसकी वजह से इनको ये फीड मिलना आसान हो जाता है इस टाइडल ऑसिलेशन की वजह से। और नॉर्थ वेस्टर्न कोस्ट में ये अबंडेंट है BOMBAY DUCK. इनको पकड़ने के लिए हम लोग डोल नेट का यूज़ करते हैं। Dol net is a stationary bag net. Okay, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, डोल, डोल नेट का हमेशा पूछ, कभी कभी पूछता है JRF के एग्जाम में। अगर हम लोग अपवेलिंग की बात करें तो अपवेलिंग बेसिकली ये फेनोमेनन था, हम लोग ऑयल सार्डिन के केस में देखे थे। अपवेलिंग से क्या होता था कि बॉटम में जो न्यूट्रिएंट रिच कंपोनेंट होता था वो अपर सरफेस पे आ जाता था, क्योंकि अपर सरफेस पे न्यूट्रिएंट का डिप्लीशन रहता था। तो ये अपवेलिंग जोन में ऑयल सार्डिन का अबंडेंस ज़्यादा पाया जाता था, खास करके मालाबार कोस्ट में। तो ये साउथ वेस्टर्न रीजन में पाए जाते हैं, ऑयल सार्डिन का अबंडेंट है। और sardine is inversely proportional to mackerel landing, ठीक है। अगर मैकरल का लैंडिंग ज़्यादा होगा तो सार्डिन का लैंडिंग कम होगा, सार्डिन का लैंडिंग ज़्यादा होगा तो मैकरल का लैंडिंग कम होगा, क्योंकि दोनों को पकड़ने के लिए सेम गियर यूज़ करते हैं। अब सी सरफेस टेम्परेचर और फाइटोप्लैंक्टन का हम लोग देख के बता सकते हैं कि कौन सी फिशरी कहाँ पे डोमिनेट कर रही है। तो INCOIS, Indian National Centre for Oceanic Information Services ने ये टेक्नोलॉजी बनाया है कि सी सरफेस टेम्परेचर और फाइटोप्लैंक्टन का ग्रोथ देख के वो बता देंगे कि वो फिशिंग कहाँ पे कौन सी फिश पाई जाएगी और वो पोटेंशियल फिशिंग जोन है कि नहीं। पी एफ जेड बता देती है। पी एफ जेड का फुल फॉर्म है potential fishing zone. INCOIS, Indian National Centre for Oceanic Information Services, ये फाइटोप्लैंक्टन के ग्रोथ और सी सरफेस टेम्परेचर को पता करके बता देगी कि वो पोटेंशियल फिशिंग जोन है या नहीं है through the method of G I S, that is geographical information system. अब pelagics basically shoaling and migratory fishes है, ठीक है। माइग्रेशन शो करने वाली फिशेज सार्डिन हो गई, एंकवीज हो गई, ये कोस्टल माइग्रेशन शो करती है, और टूना हो गई, वो ट्रांस ओशनिक माइग्रेशन शो करती है, ठीक है। हिल्सा की भी बात हम लोग कर लिए, वो एनाड्रोमस माइग्रेशन शो करता है। कुछ रेगुलेशंस की बात करते हैं तो रिंग और पर्सिन पे 14 टू 18 मिलीमीटर मैश साइज का रेगुलेशन है, मतलब मिनिमम 14 टू 18 मिलीमीटर मैश साइज यूज़ करते हैं हम लोग। 8 मिलीमीटर वाइट बेट्स को पकड़ने के लिए लगाया गया है। यंग रिक्रूट ऑफ सार्डिन के लिए हम लोग 50 टू 80 मिलीमीटर का मैश साइज रेगुलेशन रखते हैं। डोल नेट में 10 टू 50 मिलीमीटर का मैश साइज रेगुलेशन है। Stock assessment studies conducted for 19 species, ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट हो सकता है कि 19 स्पीशीज़ के लिए अभी तक स्टॉक असेसमेंट स्टडी किया गया है। अब एक और इंपॉर्टेंट लास्ट पॉइंट जो है वो है मीजोपेलाजिक फिश अरेबियन सी में पाया गया है। मीजोपेलाजिक फिश साइंटिफिक नेम है बेंथोसीमा टेरोटम। अब ऐसा माना जा रहा है कि अगर अरेबियन सी में मेजोपेलाजिक फिश पाई गई है अबंडेंस में, तो ऐसा ही कुछ बे ऑफ बंगाल रीजन में भी मेजोपेलाजिक फिश पाई जा सकती है। ओके, ये था PELAGIC FISHERIES का पूरा डिस्क्रिप्शन, ठीक है। थोड़ा फास्ट मैं गया क्योंकि वीडियो बहुत ही लंबा होते जा रहा था, ठीक है, लेकिन सारे पॉइंट्स इसमें मैंने कवर किए हैं, तो आप वीडियो ध्यान से देखिएगा तो सारे पॉइंट्स आपको मिल जाएंगे। और मेरी बातों को ध्यान से सुन लीजिएगा, आपके सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो गए होंगे और सारे क्वेश्चंस के आंसर इसमें आपको मिल जाएंगे क्योंकि सारे पॉइंट्स मैंने नोट किए थे इसमें। ओके, दैट्स ऑल, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay safe.